Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ एक मैजिकल हेयर मास्क शेयर करने वाली हूँ। ये मास्क आप अपने घर में आसानी से कर सकते हैं। आपको इस सलून में जाने की ज़रूरत नहीं है। अपने बालों को शाइनी और हेल्दी बनाने के लिए आपको इसमें सिर्फ दो इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे अच्छी बात इस मास्क की ये है कि ये नेचुरल है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बहुत से लोग घर में अपना यूज़ करते हैं फेस पे लगाने के लिए, बालों पर लगाने के लिए। तो आप लोग समझ गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ इस एलोवेरा लीफ की। ये आपको पता ही है इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और ये कितना हेल्दी होता है हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए। तो आज मैं इसको यूज़ करने वाली हूँ। मैं जो मास्क आज यूज़ करने वाली हूँ, मैं ये काफ़ी बार यूज़ कर चुकी हूँ और इसके रिज़ल्ट मैजिकल रिज़ल्ट होते हैं। आपको जैसा कोई ब्रांडेड मास्क अप्लाई करते हैं अपने बालों में, वैसा इफ़ेक्ट आता है और उसी तरीके का इफ़ेक्ट आपको बिना रुपए खर्च किए सिर्फ एक लीफ से और एक और इंग्रेडिएंट है उसका यूज़ करके, दोनों को मिक्स करके आप इसको बालों में लगाइए। दो घंटे बाद आपको नॉर्मली वॉश कर लेना है अपने बालों को रेगुलर शैम्पू से। मैं बिफोर आफ्टर दोनों की पिक्चर आपको दिखाऊंगी, पिक्चर नहीं, मैं एक्चुअली वीडियो दिखाऊंगी। जैसे अभी आप देख सकते हैं मेरे बालों कितने ज़्यादा रफ़ हो रहे हैं। आप खुद ही इन बालों से और उन बालों का कंपैरिजन करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। और सबसे अच्छी बात ये है कि आपकी आपको एक भी रुपये खर्च नहीं करने हैं। बस आपके घर में, हर किसी के घर में एलोवेरा का प्लांट मिल जाता है। अगर आपके घर में नहीं है, पड़ोसी के घर में, तो आप उनके घर से एक लीफ ले लीजिए। हफ्ते में सिर्फ एक से दो बार इसको यूज़ करना है। बाल एकदम शाइनी बने रहेंगे, सॉफ्ट, सिल्की। और एलोवेरा के क्या-क्या फ़ायदे हैं ये आप स्क्रीन में देख सकते हैं, मैंने पूरा लिस्ट मेंशन कर दी है। देन सेकेंड इंग्रेडिएंट है इसका ये कोकोनट ऑयल। ये आप किसी भी ब्रांड का कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं ये वाला कोकोनट ऑयल यूज़ कर रही हूँ, ये प्योर कोकोनट ऑयल है। ये दोनों चीज़ें आपको यूज़ करनी है। अगर आप इसको यूज़ नहीं करना चाहते हो तो जो आप रेगुलर हेयर ऑयल यूज़ करते हैं आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं कोकोनट ऑयल रिकमेंड करूँगी आपको कि आप इन दोनों को मिक्स करके देन बालों में अप्लाई करें। किस तरीके से और किस किस क्वांटिटी में आपको इन दोनों इंग्रेडिएंट को यूज़ करना है वो मैं बताती हूँ। चलिए वीडियो में आगे लेट्स गेट
ये कोकोनट ऑयल आपको ऐसे वाइट वाइट इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये जमा हुआ है, ये जम गया था, मैंने धूप में रखे इसको मेल्ट कर लिया है। और ना जैसे सारे कोकोनट ऑयल होते हैं उसी तरीके का ये है। सबसे पहले आपको एलोवेरा लीफ लेके इसको अच्छे से धुल लेना है, धूल मिट्टी नहीं होनी चाहिए इसमें। फिर इसको चाकू की हेल्प से आपको इसको काटना है, छिलका पूरा निकाल के। इस प्रोसेस में बस आपको एलोवेरा का ये जो ग्रीन पार्ट होता है वो अलग कर लेना है। आपको एक फोक लेना है, बस इस तरीके से ऐसे करके ऐसे पूरा इसमें से ऐसे निकल, ऐसे निकल जाएगा, ये ऐसे पूरा ये जेल पूरा निकल जाएगा।
सो गाइस, मैंने एलोवेरा लीफ से एलोवेरा जेल निकाल लिया है। आप चाहे तो जो वाइट पार्ट होता है एलोवेरा का वो निकाल के मिक्सी में ग्राइंड करके भी एलोवेरा का जूस निकाल सकते हैं। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसको छानना ज़रूर है। अगर, अगर आप इसको छानेंगे नहीं तो आपको हेयर वॉश करते टाइम काफ़ी दिक्कत होगी, क्योंकि वो वाइट वाइट पार्ट रह जाता है उसमें, तो वो निकलता नहीं है आसानी से। मैंने ये एलोवेरा जूस ले लिया है, थ्री स्पून मैंने इसमें लिया है अपने बालों की लेंथ के हिसाब से। मैं जो मिक्सचर तैयार कर रही हूँ उसमें मेरी बालों की लेंथ के हिसाब से मैंने थ्री स्पून एलोवेरा जूस लिया है। देन वन स्पून मैं कोकोनट ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। देन मैं इस बाउल में आपको इसको अच्छे से मिक्स करना है। ये अलग-अलग नहीं रहना चाहिए, एलोवेरा जूस और कोकोनट ऑयल आपस में मिक्स हो जाने चाहिए। आपको अच्छे से एक मिनट तक इनको मिक्स करना है। ये देखिए एलोवेरा जूस और कोकोनट ऑयल आपस में मिक्स हो गए हैं। देन इसको आपको अभी अपने बालों को सेक्शन में डिवाइड करके इसको अप्लाई करना है। आप चाहे तो कॉटन की हेल्प से अप्लाई कर सकते हैं या अपने हाथों का यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से सेक्शन में डिवाइड करके ऐसे हाथों में लेके इसको स्कैल्प में लगाने के बाद आपको अपनी पूरी हेयर की लेंथ में भी इसको अप्लाई करना है।
पूरा मास्क अप्लाई करने के बाद आपको ऐसे बन बना लेना है। देन दो घंटे बाद आपको इसको शैम्पू से वॉश कर लेना है। आप जो रेगुलर शैम्पू यूज़ करते हैं, आप उसी का यूज़ करके अपने बालों को वॉश कर लीजिए। देन मैं दो घंटे बाद आपसे मिलती हूँ। मैंने दो घंटे बाद अपने हेयर को वॉश कर लिया है शैम्पू से, जैसा कि मैंने बताया था। वॉश करने के बाद ये रिज़ल्ट आया है, आप देख सकते हैं। मैंने ये वीडियो नेचुरल लाइट में शूट किया है तो आपके इसके रिज़ल्ट आसानी से विजुअल कर सकते हैं। इसमें कोई लाइट, कोई इफ़ेक्ट नहीं है। ये नेचुरल लाइट में आपको मेरे हेयर दिख रहे हैं, कितना शाइनी सिल्की हो गए हैं। सिर्फ एक मास्क लगाने से मेरे हेयर कितने सिल्की शाइनी हो गए हैं। ये मास्क बालों को बहुत हेल्दी बनाता है, बालों को नरिश करता है। सो गाइस, मैंने एक चीज़ नोटिस की है, मैंने जब जब इस हेयर मास्क को लगाया है तो हेयर फॉल काफ़ी हद तक कम हो गया है। इसका एक फ़ायदा ये भी है। सो गाइस, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो या थोड़ा भी आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड वीडियो को शेयर करें। Thank you so much.